नेपाल की तराई में हो रही पारी सरनदियों के उफान से अद्वारा समू की नदियों का परना जारी बार का खत्रा पर करा कुरोना गया नहीं जिन्दगी की गारी पटड़ी पर लाएं जरूर लेकिन समहल समहल के और जल जीवन हर्याली की समीक्षा की उबिकास आयुक ने कहा करें लक्ष को पूरा जल जीवन हड़ियाली कर्म भी धर्म भी कर्तब्र आगे समचार विस्तार से लेकिन थोड़ी देर बीमार नहीं रहा लाचार हो रहा मुफ्त उपचार हड़ी नस रोग से संबंदी गंभीर बीमारियों का मुफ्त मेलास इंतिजार किसका जाएं सरफ और्थो इस्पाइन सेंटर दर्ज कराएं प्रधान मंतिर जनारों की योजना में अपना नाप विस्तु की सबसे बरी स्वास सुप्धाओं का उठाएं लाब और अब समचार विस्तार के साथ, बात करते हैं सबसे पहले मौसम और बार की, बार नदियों का उफान, यानि परती दिन अभी एक से दो सेंटीमीटर नदी की धारा पर रही है, मुची हो रही है, अदवारा समू की नदी की बात करें, अलाकि दस जुलाई को इस बर्स का जो अधिक्तम जो पानी था, उससे अभी भी 6 इंच निचे हैं नदी। लगातार हो रही बारीस, और इस जमाजम बारीस से नदी का जलास्तर भी थोड़ा-थोड़ा करके बढ़ रहा है, नेपाल के तराई छेतर में भी लगातार हो रही है बारीस, और इसके कारण खत्रा मढ़ रहा है, लेकिन एक से दो सेंटीमीटर के अंतराल में यह पानी बढ़ता जा रहा हलाकि दस जुलाई की बात करें तो दस जुलाई में जो इस्थिती बढ़ी हुई थी सहर पर खत्रा मड़ा रहा था बाढ़ का वैसा असर नहीं है छा इंच अभी भी नदी का जलस्तर कम है लेकिन लगातार बारिस और नेपाल की तराई छेतर में अधवारा समू की नदिया भी बढ़ रही है और उसी हिसाब से वहां के जलस्तर में बृधी होगी तो सभाविक है कि यहां की नदी में जलस्तर में भी बढ़ना तैह है जन्जारपूर की यह तस्वीरे हैं अधवारा समू की नदिया देखे कैसे पूल को छूता हुआ हलका हलका इसके पानी के बढ़ने का जलस्तर के बढ़ने की यह तस्वीरे है कोरोना काल में टीका करन और सर्वीलेंस पर वर्क्शॉप का आयोजन किया गया डीमसी प्राचारे सहसिसु विभाग के विभागा अध्यक्ष डॉक्टर केन मिस्रा ने इसका उद्घाटन किया डॉक्टर केन मिस्रा ने कहा कि कोरोना काल में सर्वीलेंस कारे काफी हद तक बाधित रहा इसका कारण मरीजों का अस्पताल में आना कम होना साथ ही स्वास्तितंत्र को पूरिता कोड़ना के संबंदित गतिवीधियों में उप्योग किया जाना रहा है कारिक्रिम किया ध्यक्स्ता की डॉक्टर असोक कुमार साह प्राध्यापक ने इस मौके पर मौझूद थे डॉक्टर एनपी गुप्ता, डॉक्टर डिज्वान हैदर, डॉक्टर मोहन केजरिवाल, डॉक्टर मनिशंकर, डॉक्टर अमीत कुमार, डॉक्टर अमीत, डॉक्टर अम्रेश कुमार साहू, चंदन पाठक रस्मी जा अब बात करते हैं कुरोना की जहां कुरोना लगतार देश में जहां पचीस हजार के आजपास कुरोना संक्रमित का उस्त चलाया था और ये बिहार अनलोगडाउन च्छो जरूर लागो है लेकिन कुरोना गया नहीं है और सनिवार को 45,000 से उपर कुरोना संक्रमित 500 के लगबग मौत बिहार में भी आकरा जादा रहा और दर्भंगा में भी सनिवार को तो नहीं लेकिन गुरुवार और सुक्रवार को दो दिनों में दो मौत को गई और ये सतर्कता का संदेश दे रहा है कि आप सतर्क को करके जिल्गी की गारी पटरी पड़ा आगे लाई देश में कुरोना मरीज के 25,000 आसत आने के साथ ही सरकार ने सभी सिक्षन संस्थान धार्मिक संस्थानों को खोल दिया बिहार में च्छा अनलागडाउन भी लागू हो गया और इसके साथ ही थोड़ी बहुत खुसिया भी लौट आई कि पड़ते वहाव आव खुसी के साथ पावंदी के साथ नहीं अच्छे से मनाया जाएगा लेकिन इसके साथ ही कोणा की बढ़ती संख्या भी लगातार बढ़ी रही है पैतालिस हजार जहां देश में इसका केस है पांसो तक मौते भी हो गई है हलाकि दर्भंगा की बात करें तो रवीवार सनीवार को तो नहीं लेकिन गुरुवार और सुक्रवार को मिला दें तो दो मौतें हो चुकी है कोरोणा से ये इस सतर्कता जरूरी है इसके साथ ही सिक्षन संस्थान धार्मिक संस्थानों को खोला गया तो हमारी या खुसियां भी लोट आई लेकिन इसके साथ सतर्क रहना जागडुक रहना बहुत जरूरी है और बात करोना वैक्सिन की जी हाँ लगतार सुक्रवार को जहां देश ने एक रिकॉर्ड कायम किया एक दिन में एक करोर दों का वैक्सिनेशन दर्भंगा भी पीछे नहीं लेकिन बहुत समलके सतर्कता सबसे बड़ी सुरक्षा क्योंकि करोना यहीं मौका देखता है भीड जुटाएं लेकिन अपनी सुरक्षा जरूर रखें सोसल डिस्टेंस बनाएं मास लगाएं क्योंकि आप प्रोना का वैक्सिन ही लेने जाएं और उबिकास आयूग तनाय सुल्तानिया ने जल जीवन हर्याली पर समिक्षा अत्मक वैठे ती मनरेगायम इसे संबंधी जल जीवन हर्याली अभ्यान कारियों की प्रगती की समिक्षा विकास आयूग ते सहा अपर जिला कारिक्रम समनवयक तने सुल्तानिया ने किया समिक्षा के क्रम में जल जीवन हर्याली अभ्यान पॉर्टल या मास्की प्रगती प्रतिवेदन के मध्ध अंतराल को अभ्यान चला के स्माप्त करने का निर्देश दिया गया समिक्षा के क्रम में अनुपस्थित पाये गये पंचायत रोजगार सेवकों के बिरोध कारवाई सुनिशित करने के लिए जिला कारिक्रम पदाधी कारी मनरेगा को निर्देशित किया गया विक्सीत भारत के निर्मान में जातिवार जनगर्णा की अनिवारिता विशेपा स्रीक्रिस्न चेतना मंच की ओर से 30 अगस्त को विचार गोस्थि का आयोजन किया जागा कारिक्रम की तैयारी रूप रेखा को लेकर प्रेस कॉन्फरेंस का आयोजन किया गया मंच द्वारा है उजित जो आठमा हमारा है शमारो है भार्षिक समारो है उसमें जातिवार जनगर्णा की अनिवार्जता उसकी प्रशंगिक्ता उस उस संदर्व में हमने राष्ट्रिय अस्तर के विद्वानों को आमंत्रित किया है कि इस पर जातिवार जनगर्णा होना चाहिए ते क्यों होना चाहिए और जदी नहीं ते क्यों नहीं होना चाहिए इन बातों पर हमने विद्वानों को आमंत्रित किया है और इसमें मेडिकल के लिट्रियम में सवागार में इस पर गहन भी मर्स होगा तीस तारीकों स्रीक्रीष चेत्रामंच मेडिकल के लेक्चर थेटर में बिक्षित भारत हेतु जाती जनगर्णा के अनिवारता पर एक कर्जक्रम है जिसमें कई सारे विद्वान आएंगे और जाती जनगर्णा पर बेख्षान देंगे उसमें डिसकस होगा जनगर्णा की जहां तक कि अभी हमसे पहले हमारी सची मह shoérer बता रहें कि कुछन आया था आपकी तरफ से तो मैं बताओं मैं बदा दूं कि आपके आप्यों जो भी बजट बंता है बजट बंता है वो पिच्छी समाझ के लिए या लोग इसके लिए खास करके जो बैंचित सम हम लोग को जो हक मिलना चाहिए यानि बिहार को जो हक मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है तो सुता जब बजट बनेगा यहां के जो समाज बंचित समाज है पैसे आएंगे तभी उसकी बिखास हो पाएगी बाकी है अभी और भी बहुत कुछ लें पहले रुखेंगे लेगे एक ब्रेक ग्लोबल हेल्थ केर एंड डाइबेटीज रिसर्च सेंटर जो बिहार में पहला अंतराश्य तक्नीक एवं आधुनेक सुविधाओं से लेस सूपर स्पेशलिटी डाइबेटीज के इंदर है जहां एक छट के नीचे डाइबेटीज से संबंदत सारी सुविधाएं मौजूद हैं जैसे के डाइबेटीज हार्ट केर, डाइबेटीज आई केर, डाइबेटीज निउरो केर, डाइबेटीज फूट केर, डाइबेटीज फॉर्मेसी और डाइबेटीज पर्योग शाला पता, जीजिस एंड मेरी स्कूल के पास, रहम गंज, दर्बंगा, ब्रेक के बाद एक बढ़कुनाब सबुका स्वागत है, हम बढ़ते हैं आगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक नजर मुख समझा नेपाल की तराई में हो रही बारी, सर नदियों के उफान से, अदवारा समू की नदियों का परना जारी, बार का खत्रा परकरा कुरोना गया नहीं, जिन्दगी की गारी पटड़ी पर लाएं जरूर, लेकिन समहल समहल के और जल जीवन हर्याली की समीक्षा की उबिकास आयुक ने कहा करे लक्ष को पूरा, जल जीवन हर्याली कर्म भी, सर्म भी, कर्तबर प्रधान मंत्री आवास योजना को लेका उबिकास आयुक्त तने सुल्तानिया की अध्यक्स्ता में बैठा का योजन किया गया प्रखंडवार सभी आवास योजना आधिकारी और करमचारी के साथ बैठक की गई प्रधानमंत्री आवास योजना के सभी पहलूओं महत्पुर्ण बिंदों पर चर्चा करते हुए रोच्टर बना कर लंबित रासी के भूखतान आवास का निर्मान को लेकर विचार विमर्स किया गया जिसमें दो प्रखंड के साथ सदा प्रखंड और हयागार प्रखंड का बैठक कर आगे की कार योजना का निर्ण लिया गया वहीं उपिकास अउक्त तने सुल्तानिया ने कहा कि सभी 18 प्रखंडों में लंबित आवास योजनाओं के बारे में रोस्ट बना कर रासी का भूगतान या आवास का निर्मान कराया जाना तै किया गया है बार के बाद अब पानी की निकासी शुरू हो चुका है इसके बाद सभी प्रखंडों में लंबित आशी का भूगतान कर सभी आवास का निर्मान पुर्ण खडाने का आदेश निर्गत किया गया है प्रधान मंत्री आवास योजनल को लेकर प्रखंड वार सभी ब्लॉक सुपर्वाइजर, एकाउंट, एक्जिक्यूटिव और ग्रामीन आवास साहिक के साथ रोस्टर बनाके ब्लॉक वार बैठक की जारी है अभी तक कुल चार ब्लॉक की समिक्षा है आज हाया घाट और सदर की कई इसी तरह से आगे रोस्टर अगले हफ़ते में सभी अठार ब्लॉक की समिक्षा की जाएगे पूर्णता अवास में जितने अवास लंबित बजगे हैं उनको कंप्लीशन को लेकर किष्ट भुक्तान को लेकर इन सब को प्रात्मिक्ता करते हैं अब कई प्रखंड में बाड की समस्या खतम हो रही है वाटर रिसीड कर रहा है तो अब पूरी तरह से कैम बोड में काम करते हैं हर हाल में अगले दो मामें सभी जो लंबित आवास हैं उनको शक्त प्रतिशत पूर्ड कर दिया जाए इसी पे सभी आवास सहेग और सभी टीम के सब डीटियल में समिक्षा है सिंग्वारा के माधोपूर वस्तवारा पंचायत के दिवासी कलिमुला खान की पुत्री आर्जू खानों ने एमे उर्दू में टौपर बन नाम रोफसन किया है अपने गाउं का पडिवार का पूर्ड मुख्या आमजद अवास ने उसे समान किया सिंग्वारा प्रखन माधोपूर वस्तवारा पंचायत के वस्तवारा निवासी कलिमुला खान की पुत्री आर्जू खानों ने एमे उर्दू में टौपर बन काम्यावी का पर्चम लहराया है पुरो मुख्या अमजद अबास ने उन्हें समानित किया हम लोग रहरी कर रहे हैं और फर्तिलित कर रहे हैं हमें अपने आप में बहुत फटर महस्तुस हो रहा है और जो है आल शुरूप कामना कि वह हमारी बहुत प्रतसाहित किया है इस परहाय के लिए और सबस्वाद मेरे डिपार्टमेंट के इतने फिचर हैं सब को सरे देना चाहते हैं सबका सर्यों में इस सबकलता है और अपने गाहों का नाम लाशन की बहुत बरी कुसी की बात है आज आज आप लोसे हम विलने का मौका मिला मैं आज उस समाज के लिए प्रेड़ना बनी जहां बेटी और बेटों में फर्थ पाये जाता है मिठला विस विधाले पीजी हिंदी के सिक्षक बिजे कुमार के तवादले से नाख्वस चात्रों ने मिठला स्टुडेंट यूनियं के बैनर तले प्रदर्शन किया मितले स्टुडेंट उनियन और पीजी के छात्रों के अगवाई में एक पड़रसन किया जा रहा है मांग हो रही है कि अच्छे सिक्षक की बहाली को जिसको यहां के कुलसचीव और कुलपती के दुवारा तबादला कर दिया जाता है हम लोग मांग कर रहे हैं कि वह एक अच्छे सिक्षक है उनका जैसा पीजी फर्स सेमेस्टर और पीजी थर्ड सेमेस्टर के छात इस अंदोलन में सावागिता दे रहे हैं उसने साब सिस्फष होता है कि कहीं न कहीं सिक्षक में कुई क्वालीटी यह करन छात्र चार रहा है कि वह इसे सिक्षक का तबादला नहीं किया जा लेकिन एक साजिस के ताथ कहीं न कहीं विश्विद्याला में अभी अरा जक्ता चरम सीमा पर फैला हुआ है कुलेज़ों में पदादिकारी हो शिक्षक पड़ा कर दियाथ की था прाभी शिक्षक सग्ह गुटव झूतान्पर दोन प्रार्थमिक और बध्विद्यालेयों में प्रधाना अध्यापकों की निवक्ति के बारे में जो दिया गया है कि सरकार ने के दौरा पास किया है कि वह परिशाख के दौरा उनकी निवक्ति होगी जो सरासर गलत है आज से कुछ दिन पहले ही सरकार ने यह घोसना कर रखी थी कि प्रार्थमिक और मध्विद्यालेयों में प्रधाना ध्यापकों की बहाली सीधी प्रुनत के आधार पर की जाएगी और उसको ट्रस करते हुए उसको तोरते हुए यह नियाबावली बनाई गई है जो सरासर गल जैसे जोलंत समस्या को दिखाया गया है प्रेम कहानी के माध्यम से रुखले परदे पर दर्साने का इसे प्रयास किया है इस संदर में लेखक निर्देशक ने बताया कि किस तरह से मिथला की संस्कृति को समेटे चल्चित्र का उन्होंने यबीरा उठाया चौधरी सिनेमा और अचल्चित्र के बैनर तले बन रही हिंदी मूवी नो रोड होम में मिथला की संस्कृति के सासा पलायन और बेरोजगारी जैसे जोलंत समस्या को प्रेम कहानी के माध्यम से रुखले पर दर्साने का प्रयास किया गया है प्रेस कॉंफरेंस में फिल्म के लेखक नेदेशक पार्थ सौर हमने बताया फिल्म यहां के दर्साने की प्लायन अच्छान है और यहां से कभी कपल्स बहाँते हैं अवसल यहां के ससाइटी में फिल्म आपइस एचर्ष करने में उभू दिक्कत हुथी है और साथ में बिरोजगारी के बारे में भी है जो लॉग्डाण बेकारन शुरू है जो पढ़ता है अरोज़गारी की और जो माइगरेंट्स वापस आये हैं और यहां पर आपके आपके इस्टरयों करना है वह भी एक मेजर पीज़ारी की जो तो कहानी पिछले में 2020 जुलाई में विट सेट है जब एक वर ट्रेंस वेंस पिल चुखे हैं और लोग वापस आने दर्गोना के अले कुछ होती है तो यह ते अब तक के समाचार लेकिन विदा लेने से पहले एक में देव मुक्त समाचार नेपाल की तराई में हो रही बाड़ी सर नदियों के उफान से अधवारा समू की नदियों का बढ़ना जारी बार का खत्रा बढ़करा कुरोना गया नहीं जिन्दगी की गारी पटड़ी पर लाएं जरूर लेकिन समल समल के और जल जीवन हर्याली की समीक्षा की उपिकास आयुक ने कहा करे लक्ष को पूरा जल जीवन हर्याली कर्म भी सर्म भी कर्तब इसके साथ ही दीजिया हम इजाज़त इस परसारं से लेकिन इस कुरोना काल में आप अपना बहुत ख्याल रखिए मास्क जरूर लगाईए सोसल डिस्टेंस बनाएए दो गज़ की दुरी अपनाएए और एड़ता रखते हैं तो वैक्सिन जरूर लगाईए नमस्कार जैनी ज ढ़ाईए आप रखते हैं झाल झाल झाल